तो मैं हूँ, मैं केवल CM नहीं, CEO भी हूँ मध्य प्रदेश का। हर सोमवार को, एवरी मंडे, मैं मिलने के लिए उद्योगपतियों से स्वयं भी समय अलग निकाल के रखता हूँ। यह अद्भुत प्रदेश है सचमुच में मध्य प्रदेश। यहाँ जन संपदा, यहाँ वन संपदा, यहाँ खनिज संपदा। खनिज संपदा की बात करें तो अलग अलग खनिज मध्य प्रदेश में आपको मिलेंगे। यहाँ हीरा है, यहाँ कोयला है, यहाँ डोलोमाइट है, यहाँ लाइमस्टोन है, यहाँ मैग्नीज है। एक नहीं, अनेकों खनिजों का भंडार मध्य प्रदेश। 310 से अधिक औद्योगिक क्षेत्र है हमारे यहाँ। 10 फूड पार्क्स हैं, पाँच IT SEZ हैं, दो स्पाइस पार्क हैं, दो प्लास्टिक पार्क हैं, एक मेडिकल डिवाइसेस पार्क बन रहा है, एक पावर इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग जोन हम बना रहे हैं, चार IT पाइप पार्क और बना रहे हैं। इसके अलावा EV park, pharma park, textile park, garment units के लिए plug and play zone, semiconductor park, और अगर कुछ बनवाना हो तो बता दो, हम वो भी हम बना देंगे। हम तैयार हैं, क्योंकि जो है केवल उसी की बात नहीं कहेंगे, जो चाहिए उसकी भी बात कहेंगे, क्योंकि हमें करना ही है। निवेश की दृष्टि से अभी आपने देखा, हमारे उद्योगपति मित्र स्वयं बता रहे थे, इसलिए मैं उसके विस्तार में नहीं जाना चाहता। हमारे फोकस के सेक्टर्स भी आपके सामने आइए। दो सौ इक्यावन खदानें हैं हमारे यहाँ, सिलिका, लाइमस्टोन। और एक बात और राज्य की बता दूँ, मध्य प्रदेश में कई स्ट्रेटेजिक रॉ मटेरियल्स का उत्पादक है। यहाँ कई ऐसे रॉ मटेरियल्स उपलब्ध हैं जो रक्षा और एयरक्राफ्ट के उपकरण बनाने में उपयोगी हैं, जैसे copper, molybdenum, rock phosphate, uranium और प्लेटिनम जैसे रेयर मेटल्स की संभावना को भी हम एक्सप्लोर कर रहे हैं, लगातार हम देख रहे हैं। फूड प्रोसेसिंग की दृष्टि से अगर देखें, एग्रो प्रोसेसिंग की दृष्टि से मध्य प्रदेश को देखें तो 11 हमारे यहाँ जलवायु क्षेत्र है और भारत की खाद्य राजधानी के रूप में उभरा है मध्य प्रदेश। एक जमाना था जब हमारे पास गेहूँ की शॉर्टेज होती थी, लेकिन आज पिछले साल ही एक करोड़ उनतीस लाख मीट्रिक टन गेहूँ हमने खरीदा था और इस साल हमने पंद्रह लाख मीट्रिक टन गेहूँ एक्सपोर्ट किया। वो तो भारत सरकार ने रोक दिया कि नहीं नहीं अब एक्सपोर्ट नहीं करना है क्योंकि देश में ही जरूरत है, नहीं तो गेहूँ के भंडार हमने भरे, चावल के भंडार हमने भरे, सोयाबीन, सोया स्टेट है मध्य प्रदेश। अलग अलग क्षेत्रों में जबलपुर का मटर, बुरहानपुर का केला, इंदौर के आलू, नीमच मंदसौर का लहसुन, निमाड़ की लाल मिर्ची, अलग अलग उत्पाद देखिए हर क्षेत्र में, अलग अलग उत्पाद। कहीं हमारा संतरा, हिंदुस्तान का सबसे बड़ा संतरा उत्पादक अगर राज्य कोई है तो मध्य प्रदेश है। अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग चीजें, मुरैना भिंड की सरसों, पीला सोना, जो चाहोगे वो मिलेगा। और हमने तय किया है, मैं अपने, अरे कॉटन तो है ही, और कॉटन भी ऑर्गेनिक कॉटन अपने यहाँ है, उसकी चिंता करने की जरूरत <laughs> नहीं है। टेक्सटाइल वाले, गारमेंट्स वाले इसलिए बड़ी संख्या में आ रहे हैं कि जितनी बेसिक सुविधाएं चाहिए सब मध्य प्रदेश की धरती पर है। और एक बात और हमने की, हमने कहा भैया गेहूं गेहूं ज्यादा मत उगाओ, बाकी चीजें भी उगाने का काम करो। तो हमने कृषि फसलों के विविधीकरण के लिए एक योजना बनाई, जिसमें हमने तय किया कि उद्योगपति अगर आता और कहता है कि मुझे फलाना उत्पाद चाहिए, कृषि उत्पाद, तो किसान से बात कर ले। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग हमारे यहां हो रही है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग हो रही है। बताइए क्या उगाना है, किसान से बात कीजिए, पहले से रेट तय हो जाएगा, आप जिस क्वालिटी का कहेंगे उगा के हमारा किसान देगा और आपकी जरूरत को पूरा करेगा। सरकार, किसान और निवेशक तीनों मिलकर काम करेंगे। निवेशक को भी हम पैकेजिंग जैसे मामलों में जैसे वैसे आर्थिक सहायता देते हैं वैसे देने का काम करेंगे। और इसलिए बड़ी कंपनियां कई हमारे यहां काम कर रही है, आगे भी हम लगातार इस दिशा में प्रयास कर रहे हैं।